इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको पोस्ट बैंक एप्लीकेशन के अंदर इस तरीके से दिखाई देता है enter OTP is incorrect please check, तो लाइक ये क्या इशू रहता है और इस इशू को हम कैसे सोल्व कर सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। देखिए, जब आप अकाउंट बनाते हैं तो दो वेरिफिकेशन होते हैं आपके, एक तो आधार ओटीपी वेरिफिकेशन, ठीक है, और एक ऑथेंटिकेशन वेरिफिकेशन। तो एक तो आपके जो आप नंबर डालते हैं उस नंबर पर आपका वेरिफिकेशन कोड जा रहा जाता है, ठीक है, वो ऑथेंटिकेशन जो है वेरिफिकेशन कोड रहता है, ओटीपी रहता है, और दूसरा रहता है आधार कार्ड ओटीपी, ठीक है। तो आप कभी भी एक दूसरे का जो है ओटीपी नहीं डाल सकते। अगर आधार कार्ड का जो है ओटीपी ऑटोमेटिकली जनरेट होता है, जो कि आधार कार्ड पर रजिस्टर्ड रहता है नंबर, तो वो ऑटोमेटिकली उससे जो है उसे ओटीपी भेजता है। अब ये खुद समझ लेता है कि कौन सा नंबर रजिस्टर्ड हो, बट बट उस सिचुएशन में आप गलत ओटीपी वहाँ पर डालते हैं एक दूसरे का, क्योंकि कन्फ्यूज़न होती है इसमें, तो तब ये दिक्कत यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। तो आपको सही ओटीपी डालना है तो आपकी प्रॉब्लम सोल्व होगी, अदरवाइज़ ये प्रॉब्लम सोल्व नहीं होगी। अब गलत डालते हैं तब ये incorrect लिखा हुआ आता है, तो ये आपको सही से डालना पड़ेगा, तब आपकी प्रॉब्लम सोल्व होगी, अदरवाइज़ आपको इसी तरीके से ये दिखाएगी। तो ये प्रोसेस रहता है इसका। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।